हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम फ्रॉग सेल सेट के ipo के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको फ्रॉग सेल सेट के ipo के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, जो कंपनी है 2004 में ये कंपनी स्टार्ट हो गई थी, यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे 17 से 18 साल ये कंपनी को स्टार्ट हुए हो चुके हैं। तो देखिए, ये जो कंपनी है, ये कंपनी टेलीकॉम, जो टेलीकॉम से रिलेटेड जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। और वो जनरली अगर आप देखोगे जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स होते हैं, जैसे कि अगर आप देखोगे एयरटेल हो गया, जियो हो गया, वोडाफोन हो गया, तो इनके लिए वो रिक्वायरमेंट रहती है, तो वो वो प्रोडक्ट्स और जो इक्विपमेंट वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। अगर हम देखेंगे, अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की अगर हम बात करेंगे तो देखिए जो मल्टी बैंड रिपीटर्स होते हैं वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। फिर उसके अलावा जो फ्रीक्वेंसी शिफ्ट रिपीटर्स होते हैं वो भी ये कंपनी बनाती है। ऑप्टिकल डीएस सिस्टम और उसके अलावा जो उससे रिलेटेड जो भी सॉफ्टवेयर और सर्विसेज होते हैं वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो इन प्रोडक्ट को इंस्टॉल करने का भी ये कंपनी काम करती है, यानी कि इंस्टॉलेशन सर्विसेज और जो रोल आउट सर्विसेज होती है वो भी ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। अगर हम कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की अगर हम बात करेंगे तो दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कंपनी की अभी है, एक नोएडा के अंदर हमें नजर आती है और एक जो दूसरी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कंपनी की है वो हमें देहरादून के अंदर नजर आती है। अगर हम कंपनी के सर्टिफिकेशन की अगर हम बात करेंगे तो कंपनी के प्रोडक्ट को I S, जो I S O वाला सर्टिफिकेशन होता है वो भी उनके प्रोडक्ट को सर्टिफिकेशन भी मिला हुआ है। तो देखा जाए तो ये डेफिनेटली देखा जाए तो एक अच्छा खासा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में कंपनी का नजर आता है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है वो एशिया, यूरोप, अफ्रीका और मिडल ईस्ट कंट्रीज के अंदर ये कंपनी अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने का ये कंपनी काम करती है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस यहाँ पे अच्छा नजर आता है और जिस तरीके से अभी फाइव जी सर्विसेज के ऊपर भी अभी फोकस हमें होता हुआ नजर आ रहा है और गवर्नमेंट का भी होता हुआ नजर आ रहा है और जो प्राइवेट प्लेयर्स है उनका भी हमें होता हुआ नजर आ रहा है। और ग्लोबली भी अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली जो टेलीकॉम इक्विपमेंट की जो रिक्वायरमेंट है वो आने वाले टाइम पे हमें काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ हुई नजर आएगी और इंडिया लेवल पर भी हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ आने वाले टाइम पे देखने को मिल सकती है। अब अगर हम यहाँ पे कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे 17 से 18 साल का उन्हें इस इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है, तो अगर किसी प्रमोटर्स को इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाता है तो वहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव यानी कि कैसे कम कॉस्ट में आप प्रोडक्ट को बनाओगे तो वो चीज़ें करने में यहाँ पे मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी रहती है। और उसके अलावा एक कॉम्पिटिटिव प्राइस पे क्वालिटी प्रोडक्ट बनाने में ये कंपनी की काफ़ी अच्छी बात है। और उसके अलावा आर एन डी फैसिलिटी के ऊपर ये कंपनी लगातार फोकस करती रहती है कि क्या नए नए प्रोडक्ट कम कॉस्ट में यहाँ पे ये कंपनी इंट्रोड्यूस कर सकती है। और उसके अलावा कंपनी के सेल्स के नंबर अच्छे हैं और सर्विस टीम भी हमें यहाँ पे कंपनी की काफ़ी अच्छी नजर आती है। अब अगर हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करेंगे, यानी कि जो ipo से कंपनी को पैसा मिलने वाला है उसे कंपनी कैसे यूटिलाइज करने वाली है, तो देखिए थोड़ा बहुत यहाँ पे कंपनी को एक्सपांशन करना है तो उसे पार्टली कंपनी इसी ipo के पैसे से फाइनेंस करने वाली है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो इश्यू एक्सपेंसेस यानी कि ipo से रिलेटेड जो कंपनी का एक्सपेंसेस लगने वाले हैं तो वो भी इसी से यूटिलाइज होने वाले हैं।
अब अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल से पहले अगर हम प्रमोटर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए मिस्टर कॉनर त्रिवेदी और स्टार प्राइवेट ट्रस्ट हमें कंपनी के प्रमोटर्स नजर आते हैं, जिनके पास यहाँ पे कंपनी की होल्डिंग है। तो देखिए ऑल्दो अगर हम देखेंगे तो कंपनी के एसेट के नंबर इतने ज़्यादा ग्रो नहीं हुए हैं, अराउंड 87 करोड़ से ये नंबर अराउंड 97 करोड़ पे आया है। ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे 3-4% सीएजीआर से ये नंबर हमें ग्रो होता हुआ नजर आया है। लेकिन अगर हम रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो 88 करोड़ से ये नंबर हमें 135 करोड़ पे होता हुआ नजर आया है, यानी कि अगर हम दो साल में अगर हम देखेंगे तो अराउंड 47 करोड़ से ये नंबर ग्रो हुआ है। और अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में अगर हम बात करेंगे तो अराउंड 50 परसेंटेज की ग्रोथ यहाँ पे दोनों साल में मिला के कंपनी की हुई है, क्योंकि ग्रोथ के नंबर अगर हम देखेंगे अच्छे हैं। ऑल्दो अगर हम देखेंगे तो 2021 के कंपेरिजन में इतनी ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिली है। अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो एक करोड़ से नंबर यहाँ पे 14.25 करोड़ पे आया था और पिछले साल कंपनी ने 14.33 करोड़ का नेट प्रॉफिट कमाया है। तो पिछले साल अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ 8 लाख से ये नंबर बढ़ा है, तो पिछले साल इतनी ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। लेकिन देखिए एक आउट परफॉर्मिंग ईयर के बाद में कंसोलिडेशन अपने अर्निंग्स में एक्सपेक्ट करना चाहिए और वही हमने यहाँ पे कंपनी की अर्निंग्स में होता हुआ देखा है। अब अगर हम ipo डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 29 को ये ipo में ओपन होता हुआ नजर आएगा और 4 अक्टूबर को ये ipo में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। तो देखिए अभी करंटली कंपनी का टाइम टेबल अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि लगभग 12 से 13 अक्टूबर के लगभग हमें ये कंपनी लिस्ट होती हुई नजर आएगी। अगर हम यहाँ पे ipo प्राइस की अगर हम बात करेंगे तो एक सौ दो रुपीज़ पर शेयर पे यहाँ पे कंपनी शेयर दे रही है और 1200 शेयर्स का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है। और अगर हम इश्यू साइज की अगर हम बात करेंगे तो 41.57 करोड़ का हमें यहाँ पे ipo, ipo का इश्यू साइज नजर आता है और ये पूरा पैसा कंपनी के पास में जाने वाला है। यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर्स कोई भी अपना स्टेक नहीं बेच रहे हैं। अगर हम लिस्टिंग की अगर हम बात करेंगे तो एनएसई के SME प्लेटफॉर्म पे ये कंपनी लिस्ट होने वाली है। यहाँ पर अगर हम रिटेल कोटा की अगर हम बात करेंगे तो 35% का रिटेल कोटा है, यानी कि लगभग अगर आप देखोगे साढ़े चौदह करोड़ के लगभग का रिटेल कोटा में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। क्योंकि अगर आप मोस्टली अगर आप देखोगे 20 से 21 करोड़ के जो कंपनी के शेयर्स थे तो वो, वो तो यहाँ पे क्यूआईबी कोटा के लिए ये। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एचएनआई में अप्लाई करने से कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि एचएनआई कोटा यहाँ पे सिर्फ पंद्रह परसेंट का ही है। तो हार्डली अगर आप देखोगे छह से साढ़े छह करोड़ के लगभग का हमें यहाँ पे एचएनआई कोटा नजर आता है। अब अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो देखिए अगर एक लॉट को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे one lakh twenty two thousand four hundred rupees आपको लगेंगे। अगर आपको एक लॉट से ज़्यादा की एप्लीकेशन अगर आपको लगानी है तो आपको एच एन आई कोटा में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। तो देखिए मेरे ख्याल से अगर देखा जाए अभी ये जो वीक स्टार्ट हुआ है आज से अगर आप देखोगे आज अराउंड तीन से चार ipo ओपन हुए हैं और कल भी बहुत सारे ipo ओपन होंगे। अराउंड अगर आप देखोगे ये पूरे वीक में लगभग चौदह से पंद्रह SME ipo अभी ओपन हमें होते हुए नजर आ रहे हैं। उसमें से तीन चार तो डेफिनेटली वहाँ पे मुझे लगता है कि तीन चार की लिस्टिंग तो डेफिनेटली अराउंड पंद्रह बीस परसेंट के डिस्काउंट पे लिस्टिंग हमें होती हुई नजर आएगी। तो देखिए मेरे ख्याल से अभी आपने कॉशियस रहना, रहना चाहिए। तो मार्केट में इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटीज वगैरह चल रही है तो मेरे ख्याल से देखा जाए तो ये कंपनी अच्छी नजर आती है। वैल्यूएशन वाइज भी कंपनी के नंबर हमें अच्छे नजर आते हैं। तो मेरे ख्याल से देखा जाए तो डेफिनेटली यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से भी अप्लाई किया जा सकता है और अगर आपको लिस्टिंग इन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको अप्लाई करना है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Frog Cellsat के ipo के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.